वचन Baba Jaimal Singh Ji महाराज। एक, देह स्वप्न मात्र है। जब देह झूठी है तो सब सामान दुनिया का झूठा है। नाम धुन सच्ची है सो उसे पकड़ो। दो, अगर रोज रोज शब्द से सच्ची प्रीति करोगे तो मन के सब विकार छूट जाएंगे और दुनिया की चाहतें जो जन्म मरण का मूल हैं मन से निकल जाएंगी। मन सतगुरु से प्रीति करेगा। तीन, हर वक्त सतगुरु के वचन के अंदर रहना चाहिए। चार, नाम के प्रताप से जमीन, आसमान और कुल चीजें पैदा हुईं। सब कुछ नाम के बाद ही पैदा हुआ है। पहले नाम है। जिस जगह नाम होगा सब कुछ होगा। इसलिए पहले नाम को पकड़ना चाहिए। जब नाम मिल गया तो सब कुछ मिल गया। नाम को किसी भी वक्त नहीं भूलना चाहिए। पांच, भजन की तरफ ख्याल जरूर रखो। चित्त की प्रीति हर वक्त शब्द में रखनी चाहिए। क्योंकि सब काम दुनिया का झूठा है, इसलिए झूठा जानकर किए जाओ। दिल से प्रीति भजन से ही रखनी है। छह, देह तो दुख सुख का घर है, इसमें तो दोनों ही जरूर आएंगे, इसलिए इसे अच्छा मानकर भुगत लें। जो कई वर्षों का दुख होता है वो सत्संगी को थोड़े दिनों में भुगताया जाता है। किसी बात की चिंता न करना। सात, दुख की घड़ी गनीमत जानो, क्योंकि सब दुख सुख खुद मालिक के हुक्म से आता है। फिर जब हुक्म से आता है तो बुरा क्यों मानना चाहिए? मालिक हमारे पास है, हमें देखता है। अगर हमारा फायदा दुख में होता है तो दुख भेजता है, अगर हमारा फायदा सुख में होता है तो सुख भेजता है। दोनों ही हुक्म के अंदर हैं। आठ, मन में अगर सतगुरु के दर्शन की चाह लगे तो इसके बराबर और कोई करनी नहीं है। नौ, लेना देना अदा करने के लिए पूरे सतगुरु प्रेमी को अपने देह स्वरूप से जुदा करते हैं, पर शब्द धुन से जुदा नहीं करते। दस, ये जो नौकरी या घर में कामकाज करते हो, ये भी सतगुरु का काम है। भजन और सिमरन करना भी सतगुरु का काम है। जो कुल कारोबार है, तन मन और धन जो कुछ है, सब सतगुरु का है। मैं कुछ नहीं हूं। इसको ये समझना चाहिए कि मैं सिर्फ कारिंदा हूं। अपना आपा भाव बिल्कुल छोड़ देना चाहिए।
ग्यारह। दुख सुख अपने कर्मों का दंड है। जो पिछले कर्म प्रारब्ध बनकर आए हैं, वे ज़रूर अपना फल देंगे। इसलिए दुख सुख में घबराना नहीं चाहिए। हर वक्त शब्द धुन में प्रीति रखनी चाहिए, बल्कि ऐसी प्रतीति होनी चाहिए कि दुख सुख को अच्छा समझना चाहिए। शब्द धुन में प्रीति के साथ ऐसा ध्यान लगाना चाहिए कि दुख सुख की खबर भी ना रहे कि दुख सुख कहाँ है। बारह। गुरमुख जो कुछ करता है, वो सब भजन ही है। तेरह। अगर अंतर से सच्ची प्रीति सतगुरु से हो, दर्शन की चाह सच्ची हो तो ये जान लो कि सौ सौ वर्ष भजन करने से भी मन ऐसा शुद्ध नहीं होता, जैसा कि सतगुरु के दर्शन की सच्ची चाह के द्वारा शुद्ध होता है। चौदह। इस युग में मुक्त होने का, मालिक से मिलने का, जल्दी निर्मल होने का यत्न सिवाय सदगुरु की सच्ची प्रीति, उन पर भरोसा और उनको मनुष्य न समझना है। पंद्रह। भजन के पीछे सब चीज़ें हैं जी। जहाँ भजन होगा और चीज़ें अपने आप ही आ जाएँगी। सोलह। सदगुरु से प्रीति, प्रतीति, सच्चे दिल से सदगुरु की शरण और सदगुरु के चरणों का प्यार हमेशा दिल में छाया रहे, यानी मन पर लिखा रहे और ये भी लिखा रहे कि सदगुरु मनुष्य नहीं हैं, सबके कर्ता हैं। सतनाम, सतपुरुष, अलख, अगम, अनामी, सब सतगुरु ही हैं, कुल मालिक हैं, सतगुरु से बड़ा और कोई नहीं है। ऐसी प्रीति वाला सचखंड पहुंचेगा और अलख, अगम, अनामी में radhasoami धुर हैरत के देश में समाएगा। सत्रह। भजन रोज करें और मन में चलते फिरते काम काज करते हुए सिमरन करते रहें। जब फुर्सत हो, उस वक्त तो करना ही है। चलते फिरते भी सिमरन ना छोड़ो, क्योंकि सांस ग्रास गिनती के हैं। अट्ठारह। दुनिया की आशाओं, चाहतों, दुख सुख आदि के पिछले जन्मों के जितने बंधन हैं, इक्कीस जन्मों तक के बंधन उस समय कट जाते हैं जब इसको पूरे सदगुरु के दर्शन होते हैं। उन्नीस। जब सदगुरु अपनी दया मेहर से नाम, शब्द धुन बख्शते हैं तो उसी समय धर्मराय के दरबार में जन्म मरण और चौरासी के कागज़ फट जाते हैं। बीस। जिस वक्त सदगुरु पर पूरी पूरी प्रतीति हो गई, उस वक्त ये जीव सचखंड का वासी हो गया। इक्कीस। भजन सिमरन रोज रोज करना। जब रोज रोज करोगे तो ज़रूर एक दिन दया मेहर होगी। दरवाजे के आगे पड़े रहो, किसी वक्त बुलाए जाओगे। जल्दी का काम शैतान का होता है।
बाईस। शब्द धुन खुद अनामी पुरुष की जान है। जिस वक्त उसकी इच्छा होगी कि इस सुरत को मैं अपने में मिला लूं, फौरन मिला लेगा। पर जिस वक्त सुरत शब्द धुन के समान निर्मल होगी, जरा सी भी देरी ना लगेगी। तेईस। जब से ये स्थूल सृष्टि पैदा हुई है, उस वक्त से ही मन व सुरत मैले हैं। सुरत को कभी दस बीस बरस तक दो पहर या तीन पहर के लिए भी शब्द धुन में एकाग्रता के साथ नहीं लगाया गया है। फिर इतनी जल्दी धुन में किस तरह जगह मिलेगी? जब तक सुरत आठ पहर तक प्रेम के साथ धुन से नहीं लगेगी तो धुन में किस तरह समाएगी? चौबीस। शब्द स्वरूप गुरु को आपकी सुरत और मन को निर्मल करने की बहुत बहुत जल्दी है। वे ऐसी दया मेहर कर रहे हैं कि एक पल भी नहीं बिसारते और चाहते हैं कि ये सुरत जिसको शब्द धुन सुनाकर जगा दिया है, कब निर्मल हो और कब इसे मैं अपने स्वरूप शब्द धुन में मिलाकर सचखंड पहुंचा दूं। पच्चीस। सतगुरु के वचनों के अंदर रहना चाहिए और कारोबार दुनिया का भी करना चाहिए। जिस वक्त फल पक जाता है तो अपने आप ही वृक्ष से टूट जाता है। ना तो फल को कुछ तकलीफ होती है, ना वृक्ष को तकलीफ होती है। इस देह में आकर सदगुरु पूरा मिल जाए तो सब काम पूरे हो गए, ये इसका फल है। सदगुरु के वचनों पर चलना ये फल का पकना है। जो रोज रोज जितना हो सके भजन और सिमरन करना है, ये इसको पानी देना है। और शब्द धुन के साथ मिल जाना, ये इसका पक कर टूट जाना है। छब्बीस। फिक्र भजन की ही करो और दुनिया के सारे काम काज चलते जाएंगे, कोई रुक तो नहीं जाते, चलते रहते हैं। सत्ताईस। जिस वक्त इसे काम से फुर्सत होती है तो ये पिछली बातों को याद करता है, साथ ही पछतावा करता है और फिर कहता है कि अगर ये जानता तो ऐसा करता। इसलिए ये सब झूठ है, क्योंकि जैसा होना था वैसा ही हो गया। पछतावा करने से कुछ नहीं मिलता है। लोगों के सुख दुख की चर्चा या निंदा व स्तुति करने में वक्त गया, ना व्यवहार हुआ और ना परमार्थ हुआ। अट्ठाईस। जब तक भजन करो दुनिया के काम काज की ओर बिल्कुल ख्याल ना करना, फिर मन लग जाएगा। और मन को इस तरह समझाओ कि जिस वक्त तू सो जाता है उस वक्त दुनिया के कारोबार की कोई याद नहीं रहती, तो क्या बिगड़ता है? तो अब भजन या सिमरन करते वक्त संकल्प और विकल्प क्यों करता है? अगर भजन व सिमरन करते वक्त तो दुनिया के कामों को याद न करेगा तो क्या बिगड़ जाएगा? इस तरह मन को दृढ़ता के साथ समझाओ।
उनतीस। चलते फिरते बैठते सोते बल्कि हर वक्त शब्द धुन कभी ना भूलें। जो कुछ कामकाज दुनिया का है, सब व्यवहार, परमार्थ, सब शब्द धुन करती है। ये मन कहता है कि मैं करता हूं, ये झूठा है। सब शब्द धुन करती है, सो शब्द धुन में घर करना चाहिए। तीस। हर समय याद रखो कि इस दुनिया से जरूर चले जाना है। जो कुछ हम मन के कहे लगकर करेंगे उसका दंड जरूर चुकाएंगे। मन को हर वक्त ये समझाओ कि सतगुरु के वचनों में रहे, फिर सब करनी हो गई जी। इकतीस। जिस वक्त अंतर में इस जीव को सतगुरु के स्वरूप का पूरा पूरा दर्शन होगा, तब ये बहुत निर्मल होगा। फिर सतगुरु इसे देखेंगे कि इसकी दुनिया की सब सूक्ष्म और स्थूल आशा मनसा निकल गई हैं। ये केवल सतगुरु के स्वरूप को मांगता है, किसी तरह की और कोई चाह नहीं है। सतगुरु की आज्ञा में राजी है, चाहे वो कैसी कठिन आज्ञा दें उस पर खुश हो। मन से ये कहे कि बहुत अच्छा हुआ है, जो सतगुरु की आज्ञा है सो सब भजन ही है। ऐसा जब समझ जाएगा तब सतगुरु इसे एकदम सचखंड ले जाएंगे। बत्तीस। ये नहीं सोचना कि ये चीज मुझे मिले या अमुक मेरे से छोटा था अब बड़ा हो गया है, पर देखो मुझे नहीं मिला, या परमेश्वर ने मुझे क्यों नहीं दिया है। ऐसी ऐसी मन की कल्पनाएं और खोटी वासनाएं कभी भी मन में नहीं लाना। तैंतीस। ये सोचना चाहिए कि मुझे तो सदगुरु के चरण कमलों की प्रीति और प्रतीति चाहिए, उनके वचनों के अंदर रहना चाहिए। और ये समझो कि माया की अग्नि तो सबको लगी हुई है और सब जीव उसमें दिन रात झुलस रहे हैं, सो मैं ये क्यों मांगता हूं। चौंतीस। जो सतगुरु की मत यानी आदेश लेकर काम करना है वो सतगुरु का काम और परमार्थी काम है, चाहे थोड़ा ही है पर बहुत हो जाएगा जी। एक दृष्टांत है, उसे समझना। अगर खेत जोतकर वक्त पर खेती का बीज बोया जाए तो एक दाने की कई मुट्ठियां हो जाती हैं। किसी किसी गेहूं के पौधे में साठ या सत्तर गुच्छे पड़ जाते हैं, पर शुरू में दाना एक ही होता है। किसी किसी एक दाने के सेर भर हो जाते हैं। उस बीज के दाने के साथ के किसी दाने को अगर बंजर जमीन में बोया जाए तो एक दाने का एक भी नहीं रहता है। इसलिए मन जो काम करता है, जितने संकल्प व दलीलें जगत के काम, भोग और खोटे काम, खोटी वासनाएं जिनसे कुछ नहीं बनता है, सब बंजर में बीज बोना है। पैंतीस। आपा भाव को छोड़ दो, तन मन धन सब गुरु को दे दो, फिर आप कोई दावा ना करो, फिर मन कभी नहीं भटकेगा। क्योंकि जो चीज किसी को दे दी है फिर उस पर कोई दावा नहीं होता।
छत्तीस। किसी सांसारिक काम में प्रीति के साथ मन नहीं लगाना। जैसे मेहमान सब काम शौक से करता है, पर मन में समझता है कि ये मेरा घर नहीं है, इसलिए कुल दुनिया और इसके सब काम व असबाब झूठे हैं और झूठे जानकर किए जाना है। मन व सुरत को सतगुरु के चरणों में लगाए रखना है। सैंतीस। अगर चौदह लोक का राज मिले तो खुशी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो झूठा है, जाने वाला है। झूठी चीज से प्रीति करोगे, धोखा खाओगे, और फिर अगर वो राज वापस छीन लिया जाए तो नाराज नहीं होना, क्योंकि जिसने दिया उसी ने ले लिया, उसी का था और झूठा था। अड़तीस। कोई किसी कदर आदर करे या निंदा करे, आदर व स्तुति में खुश नहीं होना और निंदा में नाराज नहीं होना। सदा राजी रहना और मालिक की रजा में खुश रहना, जहां भी रखें। उनतालीस। यह चिंता करनी चाहिए कि मेरा कितना समय बातें करने में गया है, यह समय फिर से कभी मिलने वाला नहीं है। सोचो, अपनी मौत को याद रखो। चालीस। हमें यहाँ हमेशा नहीं रहना है। हमारे दिन, घड़ी, पहर, पल, सांस सब गिनती के हैं। मन को दुनिया की वासना में से निकालो, सुरत को शब्द में रखो। इकतालीस। भजन करने का फिक्र करना चाहिए और वक्त बेफायदा ना जाए ये फिक्र करना चाहिए। जो वक्त बेफायदा गुजर गया उसका पछतावा करो कि इतने सांस क्यों फिजूल गए, न दुनिया के काम में लगे न परमार्थ में। बयालीस। जिस वक्त भजन में बैठो और शब्द धुन को सुनो, दुनिया की सब चिंता छोड़ दो, इससे बड़ा और कुछ नहीं। रोज रोज इसे बढ़ाओ, कम नहीं करना। तैतालीस। दुनिया के जो काम हैं वे पिछले कर्मों के अनुसार होते हैं। जैसे आए वैसे भुगत गए, उनकी कोई चिंता नहीं। कभी अच्छे हो गए और कभी बुरे हो गए, उनकी चिंता कुछ नहीं। चिंता तो भजन की है। चवालीस। हर वक्त यही ताकीद है कि किसी वक्त घबराओ नहीं कि उस जगह हम सुखी थे और इस जगह दुखी हैं। मौज समझनी चाहिए। पैंतालीस। बीमारी में घबराना मुनासिब नहीं। अगर आदमी बीमारी में घबराता है तो बीमारी बढ़ जाती है। छियालीस। चाहे सारी दुनिया का राजा हो, तब भी मनुष्य को अपने हक की, अपने हाथों की कमाई करके खानी चाहिए। इसलिए अपनी नौकरी हक की कमाई करो। आप भी खाओ, औरों को भी दो, घर वालों को भी दो और यथाशक्ति साध संगत को भी दो।
सैतालीस। दुख की घड़ी सबसे बेहतर है जिसमें मालिक याद आता है। दया मेहर से दुख आता है, यूं ही नहीं आता, इसलिए दुख में घबराना नहीं चाहिए। अड़तालीस। तमाम दुनिया का काम करना, पर प्रीति प्रतीति सतगुरु के चरणों में रखना, क्योंकि सांस ग्रास गिने हुए हैं। दुनिया का काम पेट के लिए है, भजन इस दुनिया से पार हो जाने के लिए है। ये दो काम करने हैं। बाकी के लिए मन को जवाब दे दो कि तेरा कहना नहीं मानना है। मन में सदगुरु के वचनों को हमेशा सामने रखो। उनचास। मौत को हर वक्त याद रखना है और सतगुरु के वचनों को याद रखना है जी। हमारा घर अलग खगम के पार है। शब्द धुन की आवाज को पकड़कर वहां जाना है। वही हमारा प्रकाश है, हमारी रोशनी है। धुन खुद निर्मल करके radhasoami जी के देश में पहुंचा देगी। पक्का भरोसा करो। पचास। आपने जो मन का हाल लिखा है सो जरूर मन ऐसा ही है, पर एक युक्ति मन को रोकने के लिए है। सतगुरु का वचन हर वक्त याद रखो। जिस वक्त मन दलील करे उसी वक्त सिमरन करो। मन की दलील के पीछे न जाओ और सतगुरु के वचनों को याद करो। मौत को सिर के ऊपर खड़ी समझो। ये भी समझो कि गुरु के वचन को भूलकर जो कुछ भी करेंगे उसका दंड भरना होगा। इक्यावन। जो कुछ करना कहना है वो सब खुद मालिक radhasoami जी के हुक्म से होगा। बिना उनके कोई कुछ नहीं कर सकता है। पक्का भरोसा रखो, मनुष्य कुछ नहीं कर सकता है, न कुछ घटा सकता है, न कुछ बढ़ा सकता है, क्योंकि radhasoami अनामी कुल मालिक ने मनुष्य देह धारण करके स्थूल दुनिया के कुल कारोबार की कार्यवाही मर्यादा से बांधी हुई है। जो अपने प्रारब्ध में है उसे कोई नहीं हटा सकता। बावन। भजन व सिमरन ये अपने घर का काम है। ये सदा साथ रहेगा, क्योंकि ये सदगुरु की दात है। ये बढ़ेगा, घटेगा कभी नहीं। तिरपन। शब्द धुन को प्रेम प्रीति से सुनो, क्योंकि शब्द कुल का कर्ता और हर्ता है। सब शक्तियां करोड़ों करामात शब्द धुन के अंदर हैं और शब्द धुन खुद दया मेहर करके आठों पहर दिन रात आवाज देती है। जिस वक्त भी सुरत लगाओ उसी वक्त आवाज सुरत को पुकारती है। शब्द धुन को पकड़ो, कोई काम दुनिया का कभी नहीं अटकेगा। क्यों सोच विचारों और मन की कल्पनाओं के पीछे वक्त बर्बाद करते हो? चौवन। मन में हर वक्त सिमरन करना, ये मन को निर्मल करता है। मैल नहीं लगती और मन निर्मल होकर शब्द धुन को पकड़ता है।
पचपन। आपने लिखा है कि भजन नहीं होता। ये कोई लाचारी नहीं है, गफलत और बेपरवाही है, क्योंकि दोनों वक्त रोटी तथा और और अच्छी चीजें खाने के लिए आपका मन करता है और खाता है, और भजन सिमरन जो सब कुछ दे रहा है, जिसकी कमाई के लिए ये मनुष्य देह मिली है, जो कि नर नारायणी देह है, जिसमें परमेश्वर मिल सकता है, क्या ऐसा पदार्थ यूं ही चला जाए?